Om Namah Shivay. सभी भक्तों को जय श्री राम। Om Namah Shivay मंत्र को सिद्ध कैसे किया जाए, इस विषय में बहुत सारी कमेंट्स आती हैं कि Om Namah Shivay मंत्र बड़ा ही चमत्कारी मंत्र है, लेकिन इसे सिद्ध कैसे किया जाए, ये एक सोचने वाली बात है। तो इस मंत्र को सिद्ध कैसे किया जाए, मैं आज आपको बता रहा हूँ। इसे सिद्ध करने का तरीका क्या है, किस तरीके से आप इसे सिद्ध कर सकते हैं और सिद्ध कर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको 41 दिन का अनुष्ठान करना होगा और उन 41 दिनों में आपको करना क्या है, आपको भगवान शिव का कोई अच्छा सा मंदिर देख लें और वहां पर आपको जाना है। वहां पर आपको भगवान शिव के मंदिर में आपको तीन लोटे जल, भगवान शिव को तीन लोटे जल आपको चढ़ाने हैं। Om Namah Shivay का जाप करते हुए आप तीन लोटे जल भगवान शिव को चढ़ाएं और उसके बाद भगवान शिव को चंदन का तिलक लगाएं, गणेश जी को लगाएं, माता पार्वती को लगाएं और कार्तिकेय जी को लगाएं। और यदि सामर्थ्य है तो वहीं पर बैठकर जाप करें या फिर आप अपने घर पर भी आकर जाप कर सकते हैं। और इस मंत्र को जो जपा जाता है, इस मंत्र को जपने का जो तरीका है वो तरीका होता है, इसका जो तरीका है वो है पाँच लाख जपने का। वैसे तो यह मंत्र पाँच करोड़ का इसका उच्चारण है, लेकिन आप इसे पाँच लाख जप कर भी सिद्ध कर सकते हैं। तो यदि आप इसे पाँच लाख की संख्या में इसे जप कर लेते हैं तो इसके चमत्कारी लाभ आपको मिलते हैं। पाँच लाख मंत्रों को आप इकतालीस दिन में डिवाइड कर लीजिए। इकतालीस दिन में जितने मंत्र बैठते हैं उसकी उपेक्षा आपको सौ सवा सौ मंत्र आपको एक्स्ट्रा जोड़कर आपको प्रतिदिन आपको जाप करने हैं। और यह जाप आप सुबह या शाम दोनों मिलाकर भी कर सकते हैं, चाहे तो एक समय बैठकर कर सकते हैं। और साथ ही इस मंत्र को जपने के लिए आपको पांच महीने दिए जाते हैं। वे पांच महीने होते हैं चैत, बैसाख, श्रावण, मंगसिर, कार्तिक। ध्यान से समझ लेना, चैत, बैसाख, श्रावण, मंगसिर, कार्तिक, ये पांच महीने होते हैं। इन पांच महीनों के किसी भी सोमवार से आप प्रारंभ कर सकते हैं। कोई सा भी सोमवार हो, इन पांच महीनों का कोई सा भी सोमवार हो, आप प्रारंभ कर सकते हैं। वैसे जो इसके लिए उत्तम होता है वह होता है केवल और केवल श्रावण मास का सोमवार। श्रावण मास के सोमवार को इस मंत्र को जपना प्रारंभ करना चाहिए और कंटिन्यू इकतालीस दिन तक पांच लाख मंत्रों का इसका अनुष्ठान करना चाहिए। इस अनुष्ठान के दौरान आपको ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना होगा। एक समय आप भोजन करेंगे, भोजन में आपको व्रत रखने की आवश्यकता नहीं कि भाई आप व्रत रखें, व्रत रखकर ही आप भोजन करें। आप बिना व्रत रखे भी भोजन कर सकते हैं। आप भोजन व्रत वाला कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, सात्विक सादा भोजन कर रहे हैं, उससे कोई आपत्ति नहीं, लेकिन भोजन एक समय किया जाता है। और एक बात और, इस व्रत को रखने वाले व्यक्ति को ध्यान ये रखना है कि सुबह या दोपहर भोजन करें, रात्रि में भोजन नहीं करना चाहिए। क्योंकि रात्रि में भोजन करने से क्या होता है, रात्रि में जब आप इस मंत्र का कंटिन्यू जाप करेंगे तो आपको ईश्वर संबंधी दर्शन होने स्वाभाविक है। ईश्वर के आपको दर्शन हो सकते हैं और शिव के समीप पे आप जाकर पूजा कर रहे हैं, ऐसे दर्शन हो सकते हैं, शिवलिंगों के दर्शन हो सकते हैं, शिव मंदिरों के दर्शन हो सकते हैं। तो यदि आप रात्रि में भोजन कर आप सोएंगे तो क्या होगा, आपको वह दर्शनों से आप वंचित रह जाएंगे। तो इसलिए आप सुबह के समय पूजा करने के बाद भोजन कर लें या दोपहर में भोजन कर लें, रात्रि में फलाहार करें या केवल दूध पीकर आप जीवन व्यतीत करें। इकतालीस दिन तक श्रद्धा विश्वास के साथ आपको इसका जाप करना है। इसका जाप करने से चमत्कारी लाभ होंगे और हंड्रेड परसेंट वन परसेंट इकतालीस दिन के अंदर यह मंत्र सिद्ध हो जाएगा। और साथ ही आपको आपको भगवान शिव के शिव के मंदिर में या फिर आप घर पर भी बैठकर आप भगवान शिव के इस मंत्र का जाप करें। साथ ही दो बार शिव चालीसा का, जी हाँ, दो बार आपको शिव चालीसा का पाठ करना है। दो बार ध्यान से शिव चालीसा को आपको पढ़ना है, दो बार शिव चालीसा पढ़ें और इसके साथ ही कंटिन्यू इस मंत्र का जाप करते रहें। यह मंत्र आपका सिद्ध हो जाएगा। इस मंत्र को सिद्ध होते ही आपके अंदर चमत्कारी गुण आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। आप जिस ओर से भी निकल जाओगे उधर ही आपको फायदा ही फायदा होगा। साथ ही इस मंत्र को जपने वाले व्यक्ति के ऊपर समस्त देवताओं की अनुकंपा अनायास ही प्राप्त हो जाती है, क्योंकि देवाधिदेव महादेव भगवान शिव सभी देवताओं के पूजनीय हैं। उनके इस panchakshari Mantra को सिद्ध करने वाला व्यक्ति अपने आप में बहुत ही पावरफुल व्यक्ति हो जाता है। इस मंत्र का अनुष्ठान प्रत्येक शिव भक्त को अपने जीवन में अवश्य करना चाहिए। इस अनुष्ठान को करने के बाद आपको अपने जीवन में बहुत सारे बदलाव महसूस देंगे, बहुत सारे अनुभव आपको होंगे। तो आप कंटिन्यू इस मंत्र का जाप करें श्रद्धा विश्वास के साथ, ब्रह्मचर्य का पालन रखते हुए, सात्विक भोजन आहार करते हुए इसका पाठ करें, आपको चमत्कारी लाभ होंगे। सभी भक्तों को जय श्री राम।